जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप देखना शुरू कर चुके हैं AR unbox। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप इनवेलप में इस तरह की डिजाइन करके एप्सन के प्रिंटर से कैसे प्रिंट करें। हमारे पास है epson l3110, हम आपको उसमें बताएंगे, लेकिन आप एप्सन के किसी भी प्रिंटर से इस टाइप का प्रिंट कर सकते हैं। सो गाइज आइए बिना किसी देरी के इस वीडियो को आरंभ करते हैं। तो आपको अपने मार्केट से एक इस तरह का इन्वेलप परचेज कर लेना होगा। आपको जिस भी साइज में प्रिंट करना है, छोटा बड़ा आप उस साइज में परचेज कर सकते हैं। बाकी डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दे रखी है जहां से जाके आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं कि आपको सबसे पहले इस एनवेलप की विड्थ और लेंथ को मेजर कर लेना होगा। तो आपको एक स्केल से इसको सेंटीमीटर में मेजर कर लेना होगा। उसके बाद हम चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, उसके बाद आपको बताते हैं कि आपको आगे का प्रोसेस क्या करना होगा। दोस्तों इन्वेलप को डिजाइन करने के लिए सबसे पहले आपको MS Word open करना होगा। Then वहां पे आपको पेज लेआउट के ऑप्शन पर आके आपको थर्ड ऑप्शन मिलता है साइज का, इसको आपको ओपन करना होगा। आपके इन्वेलप का जो भी साइज है आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे इन्वेलप का साइज नहीं मिलता है आपके इन्वेलप का, तो सबसे नीचे आपको मोर पेपर साइजेस के ऑप्शन पर ओके करना होगा और आपके इन्वेलप का जो भी साइज था, आपने जो मेजर किया हुआ था, उसकी विड्थ और उसकी हाइट आपको यहाँ सेंटीमीटर में फिल कर देना है। उसके बाद आप जैसे ही यहाँ पे ओके करेंगे आपके इन्वेलप की जो साइज है वो क्रिएट हो जाएगी। अब दोस्तों बात आती है कि इन्वेलप को डिजाइन कैसे करें। तो आपको जिस भी हिसाब से इन्वेलप को डिजाइन करना है, वहां पे जो भी कस्टमाइजेशन करना है, जो भी टेक्स्ट लिखना है, जिस भी फॉर्मेट में, आप उसको कुछ इस तरह से डिजाइन कर सकते हैं। ये हमने एक डेमो क्रिएट किया हुआ है, आप इस तरह से इसको डिजाइन कर सकते हो। मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो मैंने साइज चूज की हुई है इस पेज की, वो भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे जो हमारे इन्वेलप की साइज है, इसकी विड्थ है 27 सेंटीमीटर और इसकी जो हाइट है वो है 12 सेंटीमीटर। कुछ इस तरह से आपको ये पूरा क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको इसको यहाँ पे सिंपल सा सेव कर देना होगा। दोस्तों अभी हमारे इन्वेलप की डिजाइन तैयार हो गई। सबसे पहले हम करेंगे यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू। वहां पे ये चीज क्लियर हो जाएगी, ये प्रिंट होगा तो किस तरह से दिखेगा। आप लोग देख सकते हैं प्रिंट प्रीव्यू में इसकी साइज एकदम परफेक्ट है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब टर्न आता है इसको प्रिंट करने का। प्रिंट करने से पहले आपको अपने प्रिंटर में इन्वेलप को लगा लेना होगा। हाँ, आपको उसकी साइड को ध्यान रखना होगा कि आपको किस साइज से प्रिंट करना है। उसके बाद आप डायरेक्ट प्रिंट कमांड दे सकते हैं। यहाँ पे आप या प्रिंट पे क्लिक कर सकते हैं। डायरेक्ट प्रिंट कमांड के लिए आपको Ctrl+P करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको प्रॉपर्टीज के ऑप्शन पर आना है। प्रॉपर्टीज के ऑप्शन में आपको यहाँ पे ओरिएंटेशन में आपको लैंडस्केप चूज करना है। उसके साथ ही आपको कलर या grey scale, black and white कैसे प्रिंट करना है आपको ये सिलेक्ट करना है। उसके अलावा यहाँ पे आपको कोई भी सेटिंग को चेंज नहीं करना है। Then आपको यहाँ पे ओके कर देना है। उसके बाद आपको फाइनल प्रिंट का कमांड के लिए यहाँ पे एक बार फिर से ओके कर देना होगा।
दोस्तों epson l3110 के बारे में हमने बहुत सारी डिटेल वीडियो बना रखी है, आप लोग देख सकते हैं, पूरी प्लेलिस्ट है। इस प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियो मिल जाएगी। इसकी लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहां से जाके आप इन सारी यूजफुल वीडियोज को देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो हमारा जो प्रिंट निकल कर आया है एकदम परफेक्ट है। हमने जो भी साइज मेजर की थी, साथ ही साथ हमने कॉर्नर पे जितनी भी मार्जिन रखी थी यहाँ पे आपको पूरा देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस तरह का ये प्रोसेस था जिसके थ्रू आप इस टाइप के एनवेलप को प्रिंट कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो पर कमेंट करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ खूब शेयर करिएगा। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी नई वीडियो डालें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको जाए। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।